प्यारे विद्यार्थियों, छोटे भाइयों बहनों, आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं कि पीआरटी के संदर्भ में क्या होने जा रहा है और टीजीटी पीजीटी का result के बारे में क्या निर्णय हो रहे हैं। प्यारे विद्यार्थियों, अभी सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है और इसकी वजह से बहुत व्यापक परिवर्तन आने वाले समय में दिखने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद अब kvs अपने result को अनाउंस करने जा रहा है। साथ ही साथ बिहार और तमाम राज्यों में भी इस दिशा में परिवर्तन होने जा रहे हैं। देखिए, भले ही ये अभी निर्णय पर तमाम चीजें हो सकती हों, तमाम चर्चाएँ हो सकती हों, तमाम विद्यार्थी अध्यादेश की बातें कर रहे हैं, सभी संभावनाएँ बन सकती हैं। लोकतंत्र है और लोकतंत्र में सारी बातों का बहुत इंपॉर्टेंस है। कदम कुछ अच्छे होने चाहिए थे लेकिन वो हो नहीं सके और उन पर भी हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो आइए, आज पहला विषय हमारा क्या है, ध्यान देंगे इस बात पर कि kvs, टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी के result कब आ रहे हैं और कट ऑफ का क्या होगा आने वाले दिनों में। सबसे पहले हम चर्चा करने जा रहे हैं कि कट ऑफ के बारे में पीआरटी का result अभी नहीं आया है, उस संदर्भ में कट ऑफ की क्या स्थिति बनने जा रही है, ध्यान दीजिएगा। देखिए, जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी, इनके कट ऑफ की जो स्थितियाँ हैं, अगर हम पूर्व की वैकेंसीज को ध्यान में रखें तो इस बार जो वैकेंसी आपकी है उसमें लगभग बीस हजार लोग ये क्वालिफाई कराए जाएँगे इंटरव्यू के लिए। ध्यान दीजिएगा, इंटरव्यू के लिए कितने हजार लोग क्वालिफाई कराए जाएँगे? लगभग बीस हजार लोग क्वालिफाई कराए जाएँगे ऑल ओवर इंडिया से। तो पूर्व के result को देखते हुए, सारी परिस्थितियों को देखते हुए, जो एक अनुमान ऐसा लगता है कि 110 से 115 के बीच में जनरल कैटेगरी का सिलेक्शन होना चाहिए इंटरव्यू के लिए, और 100 से 110 के बीच में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का सिलेक्शन होना चाहिए। और इसके बाद अगर देखा जाए तो 95 से 100 के बीच में ये एससी का सिलेक्शन होना चाहिए और 90 प्लस पर एसटी का सिलेक्शन होना चाहिए। यानी जो हमारे सामने कंडीशंस निकल करके आ रही हैं जनरल के लिए, वो ये है कि 110 से 115, ये एक सब सिर्फ एक अनुमान है जो आपको ये बताने के लिए है कि आप अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दें। देखिए, लास्ट कट ऑफ पर जो विद्यार्थी होते हैं उनके लिए सिलेक्शन थोड़ा सा टफ हो जाता है। उन्हें इस बात के लिए समझना जरूरी है कि मैं कहाँ स्टैंड कर रहा हूँ। अगर आप इस कंडीशन में आते हैं तो एक व्यापक परिवर्तन आप इंटरव्यू से कर सकते हैं, बाकी आपको नंबर बढ़ाने का आप कोई अवसर नहीं है। यहाँ पर अगर किसी विद्यार्थी का 140 है, 130 है, तो ये लोग बहुत सेफ़ जोन में चले जाएँगे और इनको इंटरव्यू से बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ये लोग भी अच्छे परिणाम ला सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंटरव्यू लापरवाही कर दें। उसमें भी उन्हें कुछ ना कुछ अच्छा करना है, लेकिन उन पर बहुत असर नहीं होने वाला है, क्योंकि जो 20 नंबर की लीड लेके रहेगा आगे, उसे अच्छे परिणाम की संभावना रहेगी। लेकिन जो ये विद्यार्थी हैं, इन्हें इंटरव्यूज में बहुत अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे, क्योंकि अगर इसमें ये अच्छे नंबर नहीं लाते हैं तो फिर इनके लिए प्रॉब्लम आने वाली है। तो ये ध्यान देने की ज़रूरत है कि ये बच्चे जो 115, 110 के रेंज में आने वाले हैं जनरल कैटेगरी के, उन्हें इंटरव्यू में मैक्सिमम मार्क्स चाहिए, ठीक है। और जो 120 हैं, 125 हैं, ऐसे वाले विद्यार्थियों को भी मैक्सिमम मार्क्स चाहिए, तो वो अपनी प्रिपरेशन अपने स्तर पर जहाँ है, जैसे हैं, जिस तरीके से कर सकते हैं, शुरू कर दें। हालाँकि मैं बहुत वर्षों से इंटरव्यू के लिए गाइड कर रहा हूँ, तो मैं अपने स्तर पर प्रयास करता हूँ सही मार्गदर्शन करने का, लेकिन जो विद्यार्थी जैसी भी चीज़ों को समझ सकता है वो अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रांग रखे, क्योंकि result आने के बाद बहुत समय नहीं दिया जाएगा। ये मोस्ट अवेटेड result है, इसलिए जैसे ही result आएगा विद इन अ मंथ, एक महीने के अंदर आपके इंटरव्यू शुरू हो जाएँगे और एक महीने के अंदर ही कंप्लीट हो जाएँगे, यानी टोटल एक महीने का समय मिलेगा। अब ये result कब आने वाला है, क्या है, इसकी भी हम सूचना आपको देते हैं। तो पहली बात तो आप ये ध्यान रख लें, जो भी बच्चे इस कैटेगरी में आ रहे हैं, ये कोई अंतिम सत्य नहीं है, इससे नीचे भी कुछ जा सकता है, तो हम उसके लिए तैयार रहेंगे। लेकिन इस जगह पर लगता है कि पूर्व के रिजल्ट्स को देखते हुए कि यहाँ पर सिलेक्शन जरूर होना चाहिए और ये सकारात्मक परिणाम आने चाहिए। तो एक कंडीशन आपकी ये बन रही है, और इससे इसलिए बन रही है क्योंकि बीस हजार से ज्यादा लोग क्वालिफाई करने जा रहे हैं, पूर्व के परिणाम ऐसे रहे हैं। और दूसरी बात क्या है कि बीएड, बीएड को सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद इससे हटा दिया जाएगा, तो जो बीटीसी और बीएसटीसी या डीएलएड वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए मार्क्स का काफी अंतर आने वाला है। तो जो लोग बीएड किए हुए थे और अच्छे कंडीशन में थे, सीनियर थे, तो उनकी वजह से मेरिट ऊपर जाने की संभावना थी, तो वो मेरिट अब डाउन हो जाएगी और इसकी वजह से परिणाम उनके फेवर में आ सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जो बच्चे इस कट ऑफ में, जो इस रेंज में आ रहे हैं, वो पूरी तरह से तैयारी में अपने रहें, कहीं कमी ना करें, वो अंतिम पायदान पर हैं। यहाँ पर समझौता, सोच और अनावश्यक के डिस्कशन का वैल्यू नहीं है। यहाँ पर यह है कि हम अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए मेहनत करें ताकि हम सकारात्मक परिणाम ला सकें। तो ये एक कंडीशन बन रही है जिसे ध्यान दीजिएगा। हम अगले पॉइंट पर आते हैं। अगला पॉइंट है कब आएगा result, जो एक बहुत बड़ा चर्चा का विषय है। आजकल तो result ही सबसे बड़ी मानसिक उलझन बन जाते हैं कि पहले तो वैकेंसी कब आएगी और फिर result कब आएगा। पहले तो वैकेंसी नहीं आती सालों साल तक, जैसे उत्तर प्रदेश में वैकेंसी का अकाल मचा हुआ है बिल्कुल, ना कांस्टेबल आ रही है, ना daroga आ रही है, ना कोई और अदर वैकेंसीज भी कहीं को दिख नहीं रहा है। तो बहुत बड़ी संख्या में विद्यार्थी उसी में परेशान है।
तो ऐसे में जो वैकेंसीज रेगुलर थी, जो सिस्टमेटिक थी, जब उनमें कहीं दिक्कत आती है तो एक काफी लंबा समय गुजर जाता है और जिस result को बहुत पहले आ जाना चाहिए था, आपने देखा है टीजीटी पीजीटी भी रुका हुआ है। तो टीजीटी पीजीटी और ये तीनों एग्जाम्स के जो तीनों रिजल्ट्स हैं, देखिए टीजीटी का और पीजीटी का ये फाइनल result आना है, इनके इंटरव्यूज वगैरह कंप्लीट हो गए हैं, तो ये फाइनल result आने वाला है। इसके बारे में कहा जा रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली अगस्त लास्ट, अगस्त लास्ट में ये result आपके पास आ जाएगा। इसमें कहीं कोई संदेह नहीं बन रहा है, चर्चा का विषय भी है और बार-बार इस संदर्भ में सूचनाएँ भी मिल रही हैं। लेकिन जो पीआरटी है, पीआरटी के result के बारे में कहा जा रहा है कि ये इसी हफ्ते में, इस सप्ताह, इस सप्ताह ये हर हाल में ये result अनाउंस हो जाना चाहिए। यानी आज आपको हम बता रहे हैं, आज तारीख है 18 और 18 से एक हफ्ते यानी 25 तारीख के बीच में इस result को आपके पास तक आ जाना चाहिए। तो जो भी विद्यार्थी जिस कट ऑफ को मैं इशारा कर रहा था उसमें अगर हैं तो वो अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर लें और लग जाएँ पूरी तरीके से। मैं कोई दावा नहीं करता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि इतने सालों के अनुभव के बाद जो कुछ चीज़ें समझ में आती हैं उस आधार पर उनको तैयारी करना चाहिए। और आखिरी स्टूडेंट जो होता है या कट ऑफ जिनका बहुत नीचे आ जाते हैं जो कट ऑफ में, वो लोग अगर इंटरव्यू बेहतर करेंगे तभी परिणाम उनका अच्छा आएगा। यानी जो बीच में है या लास्ट में है तो उनके, उनका जो करियर डिसाइड होता है उसमें इंटरव्यू का रोल काफी बड़ा होता है। जो हाई मेरिट में होते हैं वहां पर थोड़ा बहुत चीजों से फर्क नहीं पड़ता है। अगर इंटरव्यू में 19-20 हो भी जाए तो कोई बहुत बड़ा फर्क होने वाला नहीं है। लेकिन जो मीडियम रेंज में है या जो लास्ट तरफ बढ़ रहे हैं उनका इंटरव्यू एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है, इसलिए उनको इस तैयारी में लग जाना चाहिए। तो मैंने आपको इशारा कर दिया है लास्ट ऑफ अगस्त में, यानी लगभग 27-28 के आसपास ये result आने की उम्मीद है और 25 तक आपका ये result आने की उम्मीद है। ये दोनों की संभावनाएँ बहुत तेजी से बढ़ रही हैं और मुझे लगता है ये परिणाम आपको इस समय तक दिखेंगे। आइए हम लोग अगले बिंदु पर बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का प्रभाव। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है, पूरे भारत के शिक्षा जगत में एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है। आप देखोगे मेल हो चाहे फीमेल हो, वो बीएड की डिग्री करना चाहते थे। ये एक ऐसी डिग्री थी जिसमें उनको एक आशा दिखती थी, एक उम्मीद दिखती थी कि हमारा भविष्य कहीं ना कहीं सुरक्षित हो जाएगा, और वो सुरक्षित करने का काम एनसीटीई ने किया था। ये जो एनसीटीई है, ये इनके द्वारा जो नेशनल काउंसिल ऑफ टीचर्स की जो बनी हुई है समिति, इनका जो काम था इनकी वजह से सारी चीजें हुई हैं। इन्होंने ही कहीं ना कहीं बीएड को परमिट कर दिया था कि आप पीआरटी की क्लासेस लीजिए, आप पीआरटी में पढ़ाएँगे, और बहुत सारी भर्तियाँ पूरे देश में हुई। तो लोगों के जनमानस के मन में एक उम्मीद बनाने वाला काम हुआ। हम सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का हमेशा सम्मान पूरे भारत में हर व्यक्ति करता है, मैं भी करता हूँ, विधि का छात्र होने के नाते भी करता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय दिया है वो निर्णय अपने दृष्टिकोण से देखा जाए तो जस्टिफाइड है, जस्टिफाइड है। लेकिन अगर हम बात करें कि आ, सारी चीजों को देखते हुए कि जो ताना बाना बना उसमें ये बातें अगर सरकार ने पहले ही कदम उठा लिए होते, काउंसिल ने पहले ही कदम उठा लिए होते तो क्या होता? अगर ये कदम उठा लेते कि भाई बीएड वालों को भी ब्रिज कोर्स करा देते और जो बीटीसी वाले हैं इनको भी ब्रिज कोर्स करा देते, तो ये भी ये भी कक्षा एक से लेकर के पाँच तक और उसके आगे छह सात आठ को पढ़ा लेते और ये लोग भी एक से लेके पाँच को पढ़ा लेते, तो ये शिक्षा के स्तर में गिरावट नहीं आती, शिक्षा में दोनों में अच्छा होता। लेकिन अब चूँकि सुप्रीम कोर्ट के समक्ष जो निर्णय आया है, सुप्रीम कोर्ट ने जिन मापदंडों के आधार पर निर्णय दिया है वो सम्माननीय है और उनकी तरफ से तो कानूनी निर्णय है कि भाई जिन्होंने बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, डीएलएड किया है, उन्होंने स्पेशली जो है कक्षा एक से पाँच के लिए किया है, और जिन्होंने टीजीटी के लिए target बनाया था या छह से आठ तक के लिए बनाया था उनके लिए बीएड की व्यवस्था है। तो ये कहीं ना कहीं उनके दृष्टिकोण से सही है, लेकिन ये सरकार के कदम अगर ऐसे होते तो शायद ज्यादा बेहतर होता जनमानस के लिए। आज एक शिक्षक बनने के रास्ते में जो बाधाएँ आ रही हैं वो शायद बाधाएँ नहीं आती। तो इस तरह का कोई प्रोजेक्ट नहीं बनाया गया और अगर इस तरह का नहीं बना तो इसकी वजह से लाखों विद्यार्थी पूरे सड़कों पर उतर आए हैं और शिक्षा जगत में एक बहुत बड़ा तहलका मचा हुआ है। तो ये कहीं ना कहीं एक बड़ा नकारात्मक कदम भी है। मैं यही कहना चाहूंगा कि इस समय बहुत सारे विद्यार्थी परेशान हैं, मानसिक उलझनों के शिकार हैं और निश्चित रूप से उनके सपने टूटते हैं तो बहुत कष्ट होता है। वो सपने एक दिन में नहीं बने थे, सपने बनाने में बहुत समय लगा, उसके लिए बहुत पैसा खर्च हुआ और कई कई साल इंतजार करने के बाद ये समय आता है कि हम कुछ कर पाएँगे, और जब वो नहीं कर पाते हैं तो मन में एक हतोत्साहित विचारधारा डेवलप होती है और जो नकारात्मक कदम उठाने की तरफ प्रेरित करती है। तो मेरा सभी से हाथ जोड़कर करबद्ध निवेदन है, एक शिक्षक होते होने के नाते, एक मार्गदर्शक होने के नाते कि प्लीज कोई भी विद्यार्थी ऐसा कोई कदम ना उठाए जो उसके जीवन के लिए, उसके परिवार के लिए नकारात्मक हो और आने वाले समय में उसकी उम्मीदों को खत्म ही कर दे। आप एक शिक्षक हैं, आपने जो भी कोर्स पढ़े हैं, जो पढ़ाई की है, एक रास्ता बंद होता है तो दूसरा रास्ता जरूर खुलता है। उम्मीद रखिए, हो सकता है कि लोकतंत्र में सरकारों को समझ में आए और वे जो है कोई कदम उठाएँ, अध्यादेश जारी करें या कुछ ऐसा करें उसके माध्यम से शायद कुछ आपके लिए सकारात्मक निकल कर के आए। तो आज मेरा सिर्फ बताने का उद्देश्य यही था कि जो पीआरटी का result है, टीजीटी और पीजीटी के kvs के result हैं, बहुत जल्दी आने वाले हैं। जिनके इंटरव्यूज अभी होने हैं, जिनको परीक्षाओं में इंटरव्यू देने का अवसर मिलने वाला है, वो अपनी प्रिपरेशन को रेडी रखें, तैयार रखें, ताकि जब समय उनके सामने आए तो उस समय वो कमजोर ना पड़े। और जिनके result अवेटेड हैं, ईश्वर से प्रार्थना करें कि सकारात्मक परिणाम उनके जीवन में मिले। इन्हीं अनंत शुभकामनाओं के साथ जय हिंद।